तो ये है मेरे पास Poco का A5 और इसके लिए आज चुका है HyperOS 2.2 का एक latest updated version जिसमें काफे कुछ चीज़े एड करी गही है आपको रियाले में पसंद आने वाला है और इसे mode किया गया है, modified किया गया है Charlie OS के तरफ से है तो क्या कुछ कैसे तेखनी को मिलता है, क्या का extra customization है वो अच्छा लगता है तो यहां पर आप देख पार होगा एक लाइव वालपेपर में यूज कर रहा है तो यह वालपेपर मैंने और लाइव लाइव लाहीं देर खाए अपने वालपेपर चैनल पर जहांसा आप इसे निकाल सकते हो तो आपकी मर्जी है यहां पर लाइका 6.1 का कैमरा यूज किया गया है जिसमें आपको कई सरे फीचर्स के देखने को मिल जाते हैं जो कि काफी अच्छी बात है और आपको यह काफी पसंद आने वाला है क्योंकि काफी कुछ चीज़ यहां पर एड करी गई है और इसे चाओ तो अपने ऑफिसियल हाईपर ओस के मिलते हैं तो अपने नीट के साफ से जो कुछ भी आपको यहां पर चेंज करना है वह साई चेंज कर सकते हो और इस कैमरा का फुल बेनिफिट ले सकते हो टेक्ट कलर फीचर्स और कई साई चीज़ यहां पर बदली गई है तो जो आप इसे यूज करोगे अच्छे से एक्स का लेटेस्ट अप्डेटर वर्जन है वहीं पर हमारे मेंटेनर का नेम आपको देखनी को मिल जाता है साथ-साथ एंड्वाइट 15 पर फॉर मंत का लेटर सीकुरिटी पर रन कर रहा है चाइना बेसे यहां पर आपको जो करनल देखनी को मिलता है और इसलेशन के टाइम में काफी ज़्यादा सही देखनी को मिलता है अच्छी बात है अदिशनल के अंदर आपको multi language support मिल जाएगा तो जो भी language आपको यूज करना है कर सकते हो अनदर यहां पर आपको मिल जाता है जो कि floating window अगेरा जहां पर आपको toolbox और बाके अदर option मिल जाते है जो कि आप यहां पर को आपको दिकत नहीं आने वाली एडवां टेक्चर भी दिया गया है और यहां पर 120 60 90 अनलॉक है तो आप चाहँ तो बैटरी सेविंग लिए 90 पर यूज कर सकते हो बट मेरा मानना है कि 120 दिया गया तो मैं 120 ही यूज करूंगा चाहा है एक 2% extra battery खर्च हो बट मुझे बैट बैटरी अच्छा है मैं बस एक ओपिनियन कर रहा हूं ओके हो में कासी कुछ मोटिफाइड किया गया है जैसे कि इन्हेंस ब्लर एडवांस टेक्चर फोर्स डार्क ब्लर और यहां पर आपको एप वेल्ट का ओप्शन मिल जाते है सर्च बार होम स्किन पर यहां पर सर्च को मिल जाता है प्रोवाइडर है स्मॉल फोल्डर ब्लर का ओप्शन दिया गया है बाकि यहां पर आइकन के अंदर आते हो तो आइकन साइज में आपको यहां पर अललग बैग्राउंड कलर देखनी को मिलते हैं इतना ही नहीं डॉक का कुस्टमाइशन दिया गया है जो कि अपने इसाब से यहां पर जैसा चाहो ऐसा है जो रिडिउस है यहां पर कर सकते हो तो काफी चीज़ें यहां पर एड करी गई है जो कि आपको यहां पर पसंद आने वाल है तो जिस तरी के साब को इस डॉक को कॉस्टमाइश करना है वैसे आप यहां पर कॉस्टमाइश कर सकते हो तो यह काफ़ी अच्छा यूच्फूल और काफ़ी डिफिरेंट से आपको फीचर्स मिलता है बाकि आप चाहो तो टेस्ट को सिंगल लाइन पर यहां पर यहां पर कर सकते हो अन्लॉकिंग के अनिमेशन दिए गए मिवा 11 का डिशेवल का या फिर डिफॉल्ट का अन्नादर यहां पर आपको वाल पर जूम का उप्सन मिल जाता है प्रिवियूस एप का सर्ट टू सरकर रखना या नहीं वह उप्सन आपको मिल जाता है और यहां पर अललोग स्टाइल जैसे कि इस्टॉक स्टाइल और वर्टिकल वगएरह है यहां पर टैप को छोटा बरा भी करने का ऑप्सन आपको यहां पर मिल जाता है तो देख सथे यो बैग्रांड पूरा का पूरा ब्लड आपको देखने को उम्बेर है यह भी चीज़ आप यहां पर सेलेक्ट कर सकते और अगर आप alarm on कर रखते हो और alarm आपने set कर रखा है तो जितना भी remaining time रहेगा वह आपके lock screen पे so करते रहता है तो यह चीज़ आपको different आपको मिलती है बाकि सारे customers आपको simple ही रेखनी को मिल जाते है similar पहले जैसे ही बाकि यहां पर भी same चीज़ आपको मिलती है वाल पर personalization के अंदर आपको AI wall पर मिल जाता है जो कि आप यहां पर dynamic का benefit ले पाओगे proper काम करता है AOD के timing भी remove की गई है बट आप चाहो तो यहां पर जैसे वैसे यूज कर सकते बट में रिकमाने ट्रूंगा 10 seconds वाला ही यूज करना ज्यादा better रहेगा आप सभी के लिए अनदर यहां पर करना वाले तो आप जैसा चाहो वैसा setup कर सकते हो बना सकते हो और इसके benefit ले सकते हो अभी net हमारा office यहां पर विजट सो नहीं हो रहे है तो यहां पर मैंने एक दो विजट सी अप्लाई कर रखे है रही बात यहां पर हमारा जो test result कैसा आता है तो उसको पर एक नजर डाल ले इंट्रो देखनी को मिल आता है इस कैमरे का जो कि मुझे पसंद आया है वह सब्सक्राइब चेक किया सही है अंट्रो स्कोर काफी बहतरीन है अनदर यहां पर जो कि हमारा geekbench है यह भी काफी जाड़ा top notch रहता है अच्छा-कासा CPU टोटल काफी सही देखनी को मिला 92 का percentage यहां यू के रोम पर देखनी को मिला Poco F6 के अंदर साथ-साथ अनदर डे मैंने फिर से चेक किया तो चार लाग साथ-साजर मैक्स थवासा इंप्रूब्मेंट आया है तीन लाग साथ-साजर मिन्मम और 91 का percentage और यह वी काफी जड़ा सही है अनदर यहां पर आपको photo storage unlock मिलता है अच्छी बाट है यहां पर डिवाइस का बूटलरा unlock दिखाई देता है कुछ लोग अस्वूफ करना चाहते हैं तेनका official group support में जा सकते हो वहां से help लेकर इसे ठीक कर सकते हो साथ-साथ-साथ यहां पर कुछ wallpaper है जो कि मेरे wallpaper चैनल पर मिल जाएंगे आप वहां से ले पाओ जैसे आपको download करके install कर लेना है अपने phone के अंदर और system के एक बार restart कर लेना है जैसी आप इस चीजे कर लेते हो आपको यहां पर device certified हो जाएगा और banking आप वगरे में आपको दिक्कत नहीं आएगी बट आपको strong वाला fix करना है जिनके support group में चले जाना बाकि यहां पर gaming में भ अब एक latest update आ गया है जो कि इसके बाद test करके मैं आपको वीडियो दूँगा लेकिन पिछले जो अपडेट आया न वो उतने मुझे अच्छे नहीं लगे है जेटके के लेकिन देखते है नयवाला कैसा है और यह update मुझे इस वर काफी हद तक सही लगा रही बट इंस्टॉ अगर बोला गया है कि औरेंज फोक्स यूज करना है तो अगर टी दूर्प अगर नहीं बताया गया है तो लेटिस्ट वाला ही यूज करना इस बात का ध्यान लखना अगर आप पर जो अपना टी दूर्प वाला method फॉलो करने वाले हो तो और यह जो password आया है यह आपके device का लॉक इसकीन का password रहेगा तो आपका जो भी लॉक इसकीन का password होगा वो डाल देना उसका आपका है जो इस तरह की से इंटर्नल सो करने लग जाएगा यहाँ पर आपको सिंपल ब्राउच करना है रोम को जो भी रोम आप फ्लेश करने वाले अपने device की अंदर supported होना चाहिए यहाँ पर देखो hybrid लिखावा है sometime रोम के ओपर hybrid लिखावा नहीं रहता तो ignore करना पहले अक्सर बताया जाता है वाइप करने के लिए यहाँ पर तो मैं कहूंगा कि wipe नहीं करो तो better हैगा इससे कुछ advantage आपको मिल जाता है जैसे कि आप रोम select करके flash करते हो तो sometime error आता है तो यहाँ आपको यहाँ पर reboot to recovery कर लेना है और दुबार रोम को flash करना है वैसे में अगर आप starting पर wipe करते हो तो internal काम करना बंद कर देता है तो next time डिक्कत आता है इसलिए first time wipe मत करो direct रोम को select करो और swipe करो hybrid रोम का अपने recovery से भी flash कर सकते हो अगर आपके device का recovery है तो otherwise PC से तो यह थ देख होए PC screen पर एक रोम है जो कि मैं select कर रखो यहाँ पर इसमें भी hybrid लिखावा है अगर नहीं रहता तो कैसे पहचानना है जब भी आप रोम को अंजीब करोगे ना तो उसके अंदग उच इस तरह किसे installer bat का file बना रहता है कई बाद कई चारे file बनी रहती है कई बाद एक रोम को अंजीब कर रखा है तो यहाँ पर इस्टा फाइल है बने भी है mostly हमें जो first time install वाले के ऊपर focus करना है तो मैंने भी जो अंजीब किया था वो यह रहा ठीक है इसमें installer file है अब मैं इसे इसमें flash करके दिखा रहा हूं तो उसके लिए क्या करना है हम fast food mode on करना है जिसके power turn and volume down को long press करेंगे जैसे light up होगा हम power turn को leave करेंगे और volume को दबाये रखेंगे अब यहाँ पर यह आ चुका अब इसे हम PC से connect कर सकते हैं और यह जो process ना यह आप अपने phone से follow नहीं कर सकते है इसके लिए PC की जरुद परेगी ही लेकिन यहाँ पर यह जो process बताया second way जो की recovery का है यह तो आप करें सकते हो अब यहाँ पर मैं bad file को run कर दूगा maybe कोई-कोई bad file run होते समय आपसे कुछ permissions हो गए रहा मांगता है और कई बार simply flash होने लग जाता है तो आपको command के ऊपर ध्यान देना है जैसे कि पूछ रहा है कि route करना है या नहीं अग आपको नहीं करना है तो अगर आपको रूट करना है तो आप उसके नहीं सब्सक्राइब कर सकते हो उसका इंटर क्लिक करो अगर यह option आते हैं तो करना है अधवाई simple flash होने लग जाता है अब पूछ रहा है कि route क्या से करना है magic से या फिक करना है जिसके लिए A और B का option है तो आप उसके नहीं से इसलिए मैंने दिखाया ताकि आपको दिक्कत न आये तो यह था दूसरा method जो कि hybrid है मैंने pieces flash किया अगर चाहता तो मैं इसे internal में डाल के flash कर सकता जैसे कि मैंने यहां पर आपको दिखाया है अब यहां पर complete flash हो गया है अगर नहीं होता तो क्या बोला था reboot to recovery करके फिर से flash कर आना है format पर जाना है यहां पर yes type करना है और right पर click कर देना है और reboot पर कर देना है इस तरहीं से अगर no is install लिखावा भी आता है तो ignore करना sometime यह लिखावा आता है और sometime नहीं आता just हम यहां पर कर देंगे क्योंकि हमारा Rome easily flash हो चुका है test hybrid का method 1 जो कि recovery के help से था और दूसरा भी कि मैं device कौन सा यूज कर रहा हूँ रोम कौन सा यूज कर रहा हूँ बस आपको process को ओपर ध्यान देना है और follow कर लेना है यहां पर आप देख से तो कि इसका boot dimension आ गया और यह on भी हो गया और hybrid वाले method में जो PC वेला है उसमें आप देख से तो last में पूछ रहा है कि आपको internal format करना है यह नहीं sometime यह auto format कर देता है पूछता नहीं है तो जब पूछे तो आप yes कर लेना internal format कर लेना every time बेटर रहता है रोम के smoothness और better performance के लिए तो yes type करेंगे और click कर देगा आप देखो कि हमारा command बंद हो चुका है run कर रहा जो हमारा phone यहां पर off हो गया अब on करेगा और कुछ दिर में यह भी boot कर जाएगा तो hybrid method के दो तरीके बता है जो कि आप समझ चुकी होगे तो वीडियो को please like कर देना हो चैनल पर नहीं है तो subscribe आकि आपको ऐसी interesting वीडियो है जो मिलते है future में भी तो मिलते नेक्स वीडियो में thanks watching टाटा बाई बाई